हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका अपने चैनल आस क्लास में आज की इस वीडियो में बिग्यान यानि साइन्स के दूसरे मॉडल सिटकॉम सॉल्व करके यहाँ पे आपको बताएंगे जिसमें 48 महत्वपूर्ण अब्जेक्टिव प्रशन है और ऐसे ही आपके बोर्ड तक जब भी हम कोई वीडियो अप्लोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और डेली साम 5 बजे लाइफ क्लास चलता है तो लाइफ क्लास में आप लोग जरूर आए आए शुरू करते हैं यहाँ से पहले नंबर प्रशन से तो पहला प्रशन आपके स कि और प्रवर्तन के कितने नियम होते है तो प्रवरतन के किरनजल में 5 और शुटर केगी बी आप्शन न अफिलंब की और जुकेगी C option है सीधी निकल जाएगी, D option है प्रवर्तित हो जाएगी, तो यहां पे देखिए वायू क्या हो जाएगा, बिरल माध्यम हो जाएगा, और जल क्या हो जाएगा, यहां पे सगन माध्यम हो जाएगा, तो पता होगा आपको कि जब परकास की किर्णे बिरल माध्यम से सगन हमें जाएगा तो अभी लंब से दूर हटेगा ये भी आपको पता होना चाहिए यानि यहां पर ए ओप्सन क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा यहां पर देखिए तीसरा प्रश्ण निमने लेखित में किस लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं ए उत्तल लेंस बी ओप्स आपको पता होना चाहिए यहां पर देखिए वस्तु के बराबर अगर हमको परतिवीम चाहिए तो हमें कहां रखना चाहिए वकरता केंद्र यानि चाहिए यहां पर देखिए लेंस के मुख्या फोकसफे सब्सक्राइ्ट इיים नत्र प्रशन के इंदर बिब्लकुन करहते हैं इन्गला pushed रहां हो जाय का प्रशन काफी महत्तों अ पुढ़को नेत्र जिससे किर राष्मस जिस भाग पर किसी वस्तू का प्रतिवीम बनता है वह यह पुझा गया है पांच नमर मानव नेतर में जिस भाग वस्तु का प्रतीविम बनता है उसे क्या कहते हैं यह पर जाता है यहां पर बिल्कुल रिखते हैं अगला प्रशनी आप पर 6 नमर प्रशनी किसी माध्यम के अपरतनांग म्यू का मान होता है यहाँ पे अप्षन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने यहाँ पे साथ नमबर प्रशने देखें काफी महत्व पुण है प्रशने है किसी लेंज का यहाँ तो यहां पर देखें का मतलब के उचाई बठा बस तो रूड़िं मानलीजी फेशनग व्चाई चार और वस्चाई दो मीटर है इसके अनुपात यानि बट्टे को काते हैं तो यहां से मीटर से मीटर कड़ गया दो से दो कड़ यानि दो आ गया इसमें मातरक क्या हो जाता है कड़ जाता है यानि यहां पर डी ओप्शन क्या हो जाएगा यहां बिल्कुल सही हो जाएगा जो आवरधन होता है उसक प्रकास का प्रकास का अधारित है या फिलकुल सही हो जाएगा जो प्रकास के आपवर्तन के कारण ही तिम आते हुए नजर आते हैं यह देखते हैं नो नमबर प्रशने काफी मातों पुड़ है किसी चालक का परती रोधनिमने लीकित में से किस पर निर्भर करता है यानि उप्यूक्त में से सभी पर निर्भर करता है क्या हो जाएगा एक भी प्रशने आप स्कीप नहीं किजिए शुरू से अंतक देखिए आपको बहुत ही फायदा होने वाला है यह देखते हैं अगला प्रशने आप दस नंबर दस नंबर प्रशने देखिए काफी महतों पुड़ है निमने लीकित में से कौन विदूद सकती का ऐसा ही मात रखें इंब आप बी ओप्सेन वाट परतिगंटा सी ओप्सनन है अंपीर डी ऑप्सन है ओम तो यहां पर देखिए निमने लीकित मैंसे कौन विदूद सकती का ऐसा ही मात रख होता है यानि यहां पर अप्सन क्या हो जाएगा यहांपर बिल्कुल सही हो है कि परपत्द में अगर विदुधरा का मापना है तो किष्च कहां प्रीयूग करेंगे प्रेसरा अ में प्रेखन के विदुधरेक आर्वा में से कौन सा कतन सकते है जो फ्यूस-तार होता है उसके लिए इसमें से कौन सा कतन सत्य है उसको पहचाना है यह प्रतिरोध तथा गलनांक दोनों अधिक होना चाहिए गलत बात है भी प्रतिरोध कम तथा गलनाग अधिक होना चाहिए यह बहुत गलत Barnya सी वाला अथिक तथा गलनाग कम यह सी वाला ऑपसन एचे हो जाएगा कि प्राइब मोफटन इतन्सार प estas जो होता है जो होता है जिसका प्रतिरोद अधिक होता है और गलनाऌ था धीग मंठोख से हो आइए देखते हैं अगला प्रश्न हंपर काफ़ी महत्वपूर्ण है यहाँ पूछा गया है कि निमनिलिकित पतार्थों में क्या हो जाएगा आगला प्रसथ देखिए इसकी है सिरू की और जाने पर बढ़ता है वैसे इसके सीरों की और जाने पर बढ़ता है D option है सभी बिंदो उपस समान होता है तो यहाँ पे पूछाए किसी बिद्धुत धरवाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुमबकिया चेतर इसके सीरो की उर जाने से क्या होता है बढ़ता है यानि यहाँ पे C option क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा काफी महत्वपूर्ण प्रश्ण है आईए देखते हैं 15 नमर प्रश्ण है तो यहाँ पे देखिए 15 नमर प्रश्ण है बिद्धुत धरा का चुमबकिया परभाव का कोज किसने किया यहाँ पे D option क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा बिद्धुत धरा के चुमबकिया परभाव का कोज किसने किया था तो माइकल फैराडे ने किया था यहाँ पे D option क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण याँ पे 16 नमर प्रश्ण देखिए नीमन में से कौन जैओ मात्रा उर्जा का उदाहरण नहीं है A option है लकडी, B option है गोवर गैस, C option है नभीके उरजा, D option है कोईला तो यहां पर पूछा गया है कि निम्न में से कौन जेओ, मात्रा उरजा शुरोत का उधारन नहीं है तो यहां पर नभीके उरजा नहीं है यानि यहां पर C option क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा आए देखते हैं अगला प्रशने यहां पर 17 नमर प्रशने देख लीजिए, NA2SO4 प्लस BACL2 एरो BASO4 प्लस 2NACL तो यहां पर देखिए जो SO4 है, वो किसके साथ बिस्थापित हो जा रहा है, BA के साथ यह क्या हो जा रहा है, बिस्थापित हो जा रहा है, जो NA यानि sodium है, वो CL के साथ बिस्थापित हो जा रहा है, यहां पर देख सकते हैं, यहां पर BA SO4 बन रहा है, यानि BA के साथ SO4 चला गया, और NA किसके साथ चला गया, sodium के साथ तो यह प्रतियस्थापन हो रहा है, यहां पर कौन सी अभी किरिया हम लोग कहेंगे, इसे बिस्थापन अभी किरिया कहा जाएगा यहां पर डी ओप्शन का जाएगा यहां पर बिल्कुल से हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्णे अगला प्रश्णे आप अठार नमर प्रश्णे देख लीजिए अमलिया वर्षया का जल का पीएच मान क्या होना चाहिए पाँच दसम्लों चौ बी क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने आप पर दिखेंगे 19 नमर काफी महत्वपुण है इन्ने एच सियो थुरी थिरी को हम लोग क्या बोलते हैं बेकिंग सोडा बोलते हैं यानि यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने आप अगला प्रशने बीस नमर देखिए उपचा अपच का उपचार करने के लिए निमन में से किस औस अउसधी का तो यहां पर देखिए जब अपच का उपचार करने के लिए हम किस औसधी का उप्योग करते हैं तो यहां पर एंटा सिड दिया जाता है यानि यहां पर सी ओप्सन का हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने आपी 21 नमर प्रशने काफी महत तो पुर्ण चीटी के डंग में चीटी के डंग एक अमले छोड़ता है जिनके कारण जलंदर्द का अनुबा होता है निमन लीखित मैं से यह कौन सा अमले एउप्सन है मैं थनौइक अमले वह जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने यहां प किस में पाय जाता है यहां पर यहां पर यहां पर थेस नमर प्रश्णि देखिए यहां पर तो यहाँ पर देख लेते हैं अगला प्रशने आपर अगला प्रशने आपर अगला प्रशने आपर 24 नमर देखें निमनलिकित में से कौन सी धातू कम्रे के ताप पर तरल अवस्थ हमें पाया जाता है यहाँ पर अगला प्रशने आपर 25 नमर प्रशने काफी महत्यों पुढ़ है नाइट्रोजन के दो परमाड़ों के विच कितने अबंद होते हैं एपसन है एक अबंद बी अबंद दूई आबंद सी ओपसन है त्री आबंद डी ओपसन है इन में से कोई नहीं तो नाइट्रोजन के दो परमाड़ों के बीच कितने अबंद होते हैं तो यहाँ पर त्री आबंद होते हैं तीन अबंद होते हैं यहाँ यहाँ पर सी ओपसन तो जो ग्रिफाइड है वो अधातु होते हुए भी विद्धूत का क्या होता है सूचालक होता है यहाँ पर उप्सें क्या हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा आज़े देखते हैं अगला प्रिशने आप देखिए कार्बन के सबसे बाहरी कोस में इलेक्टरॉ कोनों की सिंखे कितनी होता है चार होता है यहां पर B option क्या हो जाएगा बिलकुल यहां पर सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशन यहां पर 28 नमर प्रशन देखें काफे महत्वपुण है यहां पर 29 नमर प्रशन देखें समान आडविक सुत्र लेकिन भिन भिन रचनाव वाले योगिक निमनलिकित में से क्या कहलाते हैं यहां पर समान आडविक सुत्र लेकिन संरचना सुत्र भिन भिन होता है उसे संरचनात्मक क्या यहां यहां पर यह बिलकुल और यहां पर एगला प्रशन यहां पर 30 नमर प्रशन देखें काफी महत्यपुण है मेंडलिफ के आवर्त नियम के अनुसार तत्तों के गुर्धर में निमनिलिकित में से किसके आवरती फलन होते हैं यह आपए बी ओप्सन क्या हो जाएगा बिल्कुल और जो अधुनिक अवर्त साणिजी से हम लोग पढ़ते हैं वो किस पे अधारी थे तो परमाडु संक्याओं पर अधारित है आईए देखते हैं अगला प्रशने आपे 31 नमबर प्रशने देखें काफे महत्तपुण है आधुनिक आवर्त सार्णी के उदग्र अस्थम वो निम्निम लिखित में से क्या कलाता है यहाँ पर पूछेगा है कि आधुनिक आवर्त स क्या बोलते हैं जो उदग्र अस्थम होता है उसे हम आवर्त बोलते हैं तो यहाँ पर उदग्र अस्थम को क्या बोलेंगे या वर्क बोलेंगे यहां पर बी ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने आप 32 नमर प्रशने बी ऑकशने एक नोपात दो सी ऑपं सेने डो एक डी ऑपने लिक्राइड इनवाल यहां पर अगला प्रष्ने हॉप्शन है बिलकुल से यहां पर देका थैक्षन हरे पॉधे कहालाते हैं जो हरे पॉधे हैं वह क्या राते एप्षन है swap OC, B option है मिरत जीवी, C option है पर जीवी, D option है उप्यक्त में से सभी तो हरे पौदे क्या कहलाते हैं तो हरे पौदे अपना भोजन स्वैम बनाते हैं इसलिए इसे swap OC कहा जाता है यानि यहां पर A option क्या हो जाएगा बिलकुल सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रिशन है अगला प्रिशन 34 नमर छोटी आत्में पाये जाने वाले रशांकूर का क्या कारे होता है यहां पर जो रशांकूचन पाये जाता है वह क्या करता है यहां पर B option क्या हो जाएगा बिलकुल सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रिशन 35 नमर 35 नमर प्रिशन है केप्स चक्र की क्रिया कहा होती है माइट्रो कॉंड्रिया में होती है यह आपको पता होना चाहिए यहां पर B option क्या हो जाएगा बिलकुल यहां पर सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रिशन यहां पर 36 नमर प्रिशन देखिए पादप में अनाक्सी स्वासन का अंतिमुत पादक क्या होता है तो जो पादप होता है वो ऑकसी स्वासन करता है अनाक्सी स्वासन नहीं करता है इसलिए इसका अंतिमुत पादन नहीं होगा यहां पर D ौप्षन क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा पादफ हमें सा स्वसन करता है अनाक्सी स्वसन नहीं करता है आईए देखते हैं अंगला प्रिशने आपे 37 नमर प्रिशने देखे काफी महत्वपूरे पौदों में जल का परिवहन किसके दोरा होता है ऐो सने जाई लिएवर कira सब्सक्राइब और निए और यहाँ यह देखते हैं ऑंगला प्रिष्णियां पे डियो अप्रश्णियां यहां पर अरुतिस नमबर प्रश्णियां खुU लगला पर इस चरह तंतर किस में पाए जाता है यहां पर डी ओप्शन क्या हो जाएगा बिलकुल यहां पर सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशन 49 नमर 49 नमर प्रशन देखें निमनम में से कौन पादप का उतसर्जी पतार्थ नहीं है इसमें से बताना है कि कौन है जो पादप का उतसर्जी पतार्थ नहीं है यहां पर डी ओप्शन क्या हो जाएगा बिलकुल यहां पर सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने आपे अगला प्रशने चालिस नमर है इन में से कौन एमीनो आमले के विखंडन से बनता है यह देखते हैं अगला प्रशने आपे कि अगला प्रशने आपे 40 नमर प्रशने नीम्हलीखित मैं से कौन अनता स्रावी गरन्ती है बढताना कि कौन अनता स्रावी गरनती है यहां पर इंसुलीन की कमी से कौन सारोग होता है है यहां पर बताना है कि इसे कि सीब्स का प्रवाइब होता है कि यहां पर सी ओप्षन क्या हो जाएगा बिलकुल होग है सभी हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्न यहां प्रस्फने का फिम होता है यहां पर बताना है कि इनसूलेन की कमी से कौन सा रोग हो घंगा बी UP मदूमे सी रत्स िर्षच इंसूलीन की कमी से कौन सा रोग होता है तो यह मधू में होता है यानी economic pled भी बोलते है यहां पर κα्वर्व सुए हो जाएगा सुगर कि हो जाएगा है यहां यह देखतो अगला पुरस्वी आंपर अगला देख्विते देखिए चौालीस में कौ सा बढहई यहां पर मुकिलनげ भीजारो ऑप्सिए इनम से को ऊए नहीं तो यहां पर देखिए यहीं ऍहीं में कौ सी बिद्धा पाई जाती है तो ये मुकुलन fod एक याहां पर ऑप्रसंट यहां पर अगला प्रश्ण पैतालिस नमर मादा में निसेचन की प्रक्रिया कहां होती है यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा यह देखते अगला प्रश्ण च्यालिस नमर प्रश्ण अनुवान सिखता के पिता किसे कहते हैं यहां पर अगला प्रश्ण यहां पर अगला प्रश्ण देखिए काफी महत पुड़ है जियो मंडल में उर्जा का मुख्य सुरूत कौन सा है यह उत्पादक भी उप्शन हो भूगता सी अब घट यहां पर बिल्कुल यहां पर सही हो जाएगा और यहां हमारा अंतिम प्रश्ण तो अंतिम प्रश्ण यहां पर देखिए जातियों की उत्पती यानि दा ओरीजिन ऑफ्पीसिज नामक पुस्तक किस ने लिखा यह उप्षन लाइमार्क बी ओप्षन है यहां पर डर्विन C option है, Mander, D option है, इन में से कोई नहीं, तो जातियों की उत्पती, यानि the origin of a species, नाम पुस्ता किस ने लिखा है, तो Darwin ने लिखा है, यानि यहाँ पर B option क्या हो जाएगा, बिलकुल यहाँ पर है, सही हो जाएगा, उम्मीद करते हैं, समझ में आगया होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, वीडियो को लाइक कर दीजे, और लास्ट में आप आपको अपने बताईए, कि 48 में से आपने कितना सही किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे, वीडियो को लाइक कर दीजे, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, बढ़ियों से त्यारी किजे,